बच्चों, हम सांख्यिकी एक पर सांख्यिकी का एक प्रोजेक्ट बनाना, एक सांख्यिकी पर प्रोजेक्ट बनाने के लिए असाइनमेंट आया हुआ है या आपको दिया जाता है, तो उस पर हम सांख्यिकी का असाइनमेंट कैसे बनाएँ सांख्यिकी पर। तो एक सांख्यिकी एक पर का एक पहला पेज हो गया। इस पे आप अपना नाम, कक्षा, रोल नंबर, स्कूल का नाम ये लिख सकते हैं। उसके बाद आप चाहें तो और भी फोटो डाल सकते हैं इस तरह से। दूसरा, उसके बाद हम जो अगला पेज लेंगे, अगला पेज सांख्यिकी किसे कहते हैं। सांख्यिकी गणित की वह शाखा जिसमें आंकड़ों का संग्रहण करते हैं, इकट्ठा करते हैं, फिर प्रदर्शन करते हैं, फिर उसका हम वर्गीकरण करते हैं, फिर उसके गुणों का आकलन का अध्ययन कर, करते हैं, प्रस्तुतिकरण करते हैं। अब सांख्यिकी का उद्देश्य क्या होता है? Objectives of function of statistics, आंकड़ों, घटनाओं एवं आंकड़ों का संकलन करना, आंकड़ों का व्यवस्थापन ठीक से ऑर्गेनाइजेशन करना, आंकड़ों का गुणात्मक तथ्यों को और मात्रात्मक तथ्यों में परिवर्तित करना, उसके जो गुणधर्म है उसको मात्रा वो करना, हाइपोथेसिस की जान जाँच करना, ये सांख्यिकी की महत्वपूर्ण विधियाँ हैं, कार्य है। उसके बाद हम करते कैसे हैं, या तो सारणीबद्ध करते, टेबलेशन रूप में करते हैं। सारणीबद्ध जैसे आपने देखे होंगे जो कि इस तरह से आप इस तरह से वर्ग अंतराल और बारंबारता लेकर के ये टेली मार्क लेकर के यहाँ पे हम जैसे पाँच पाँच कितनी बार आया टेली मार्क लेकर के बनाते हैं, यहाँ पे पाँच, तो इस तरह से हम सारणीबद्ध करते हैं, या पाँच से लेकर दस तक तो उसमें हम गिनते हैं बारंबारता, इससे भी हम तुलनात्मक अध्ययन कर सकते हैं। तो ये सारणी टेबलेशन फॉर्म कहलाता है, जिसमें बारंबारता बंटन सारणी आता है। ठीक है, इसके बाद तुलना, इसके बाद अगला पेज हम लेंगे सारणीयन का उद्देश्य, टेबलेशन का वर्गीकृत तथ्यों को सुस्पष्ट और बोधगम्य बनाना। जो जब हम टेबल, टेबल के रूप में फॉर्म कर दिए तो उससे वो स्पष्ट दिख जाता है और इतना बड़ा डाटा को संक्षिप्त कर देता है, तथ्यों को संक्षिप्त और देखने से ही स्पष्ट हो जाता है। तुलना योग्य अर्थात तथ्यों और आंकड़ों को ऐसा रूप देना जिससे तुलना करना सरल हो जाए। तथ्यों के अनुसार वर्गीकृत करना और उसको स्पष्ट करना। अब किस उद्देश्य के लिए किया गया है उसके अनुसार उसको वर्गीकृत करना, ये उसका काम है।
अब आता है रेखा चित्र या ग्राफ पर आंकड़ों को प्रदर्शित करने की विधियाँ। अब हम रेखा चित्र या आंकड़े पर यदि हम उसको आंकड़े को ग्राफ पर करेंगे तो इसकी तीन विधियाँ हैं। एक है दंडालेख, आयत चित्र और बारंबारता बहुभुज। अब दंडालेख, दंडालेख को इस तरह से हम लिखते हैं, ये एक्स अक्ष और वाई अक्ष के रूप में हम ऐसे बनाते हैं। इसमें समान लंबाई चौड़ाई की अलग अलग ये विधियाँ हैं। इसमें ये ये अलग होता है, ये अलग होता है। इस तरह से हम बनाते हैं, ये दंडालेख है। वह आंकड़े का चित्रीय निरूपण होता है जिसमें प्रायः एक अक्ष कोई भी मान रख सकते हैं और दूसरे पर चर राशि की समान लंबाई के दंड आलेख दंड खींचे जाते हैं। अब दूसरा है आयत चित्र। इस तरह से होता है सांख्यिकी में आयत चित्र आंकड़ों का जो होता है ग्राफीय निरूपण, ये सतत सारणीबद्ध होता है, ये ये एक साथ जुड़ा होता है। ये इसमें आयत चित्र और इसमें सिर्फ यही अंतर है, ये एक साथ चिपके हुए होते हैं, वो अलग अलग होता है, खुला होता है, यानी इसकी एक दीवार कॉमन होती है, आवृत्ति के अनुसार होता है। ठीक है, तो अगला पेज ये ले सकते हैं। उसके बाद और इसी के मध्य बिंदुओं को जो मिलाते हैं, इसके मध्य बिंदुओं को जब मिलाने वाली रेखा होती है उसको बारंबारता बहुभुज ये कहते हैं। इसके मध्य मतलब इसको यदि हम बड़ा करते हैं और बड़ा करने के बाद इसके मध्य यहाँ पे इसका मध्य बिंदु यह हुआ, इसका मध्य बिंदु यह हुआ, तो इस तरह से मिलाते हुए यदि हम रेखा खींचते हैं तो ये बारंबारता बहुभुज बन जाता है। तो यही है। उसके बाद आते हैं हम केंद्रीय प्रवृत्ति। केंद्रीय प्रवृत्ति का अर्थ होता है सेंट्रल टेंडेंसी जिसको कहते हैं। केंद्रीय प्रवृत्ति का यह मान होता है जो दिए गए आंकड़ों का प्रतिनिधित्व करता है। केंद्रीय प्रवृत्ति देखने से ही मतलब ये औसत मान की तरह होता है। देखिए ये इस तरह से दिया हुआ, ये ऐसे ग्राफ चल रहा है, तो ये जो सबसे ज़्यादा बार आता है उसको मोड यानी बहुलक कहते हैं। जो ठीक बीच वाला हिस्सा है, ठीक बीच में आए उसको मीडियन यानी मध्यमान, और जो सबका जोड़ अपन बटे में जितना ये जितनी संख्याएँ हैं वो, वो यदि आता है तो ये उसको औसत कहते हैं यानी माध्य कहते हैं। ठीक है, अब ये रहा सेंट्रल टेंडेंसी में तीन होते हैं, मध्यमान, मीन, माध्यांक और बहुलांक। मध्यमा मध्यमान को माध्य भी कहते हैं, इसको हम माध्य भी कहते हैं, माध्य, और इसको माध्यक या माध्यिका भी कहते हैं, माध्यक या माध्यिका भी लिखा जाता है और बहुलक तो जान इसको तीनों विधियों में सबसे अधिक शुद्धता मध्यमान से है, यानी मीन से सबसे ज़्यादा शुद्धता होती है, इससे मान ज़्यादा मानी जाती है। अब उसके बारे में चर्चा करते हैं, आपके किताब में दिया होगा, फिर भी मैं इसको आप अपने किताब से भी बना सकते हैं। मध्य मध्यमान यानी मीन, इसका मान है माध्य। तो माध्य क्या होता है? गणितीय मध्यमान भिन्न भिन्न आंकड़ों के योग को उसकी संख्याओं में से विभाजित कर प्राप्त करते हैं। सिम्पसन एवं काफका के शब्दों में मध्यमान एक लब्धि है जो समूह के पदों के योग के पदों की संख्या संख्या से विभाजित करने पर प्राप्त होता है। जैसे यहाँ पे दिया हुआ है बीस, दस, पाँच, पंद्रह, दस, तो इसका मध्यमान ज्ञात कीजिए तो सबको जोड़ लीजिए और ए, एक, दो, तीन, चार, पाँच संख्या है तो पाँच से भाग दे दीजिए, तो ये आपका मध्यमान कहलाएगा, माध्य माध्य कहलाएगा। अब आता है मध्यांक, जिसको मीडियन कहते हैं, वो ठीक बीच वाला हिस्सा। जब व्यवस्थित अंक को आप घटते या बढ़ते क्रम में सजाएँगे तो ठीक बीच में जो आएगा उसको कहते हैं मध्यांक। गिलफोर्ड के अनुसार मध्यमान मध्यांक मान किसी मापनी पर या उस बिंदु के रूप में परिभाषित किया जा सकता है जिसके ऊपर ठीक आधी इकाइयाँ उसके नीचे ठीक आधी इकाइयाँ स्थित हो। ठीक है, आप जो कक्षा दस के जो माध्य के फॉर्मूले हैं, तीनों फॉर्मूले वहाँ पे लिख सकते हैं। माध्यांक में भी आप यहाँ पे सूत्र डाल सकते हैं जो आप दोनों अवर्गीकृत आंकड़े का और वर्गीकृत आंकड़े का। और बहुलक तो जानते हैं जो सबसे ज़्यादा बार आया है उसको कहते हैं बहुलक। किसी भी आवृत्ति विवरण में बहुलकांक मान वह मान है जिसमें आवृत्ति सर्वाधिक हो, तो ये बहुलक। अब तो इसमें आप बहुलक का भी वो दसवीं का जो फार्मूला है वो यहाँ पे आप डाल सकते हैं, बना सकते हैं। उसके बाद अगला पेज, इस तीनों के बीच में संबंध, माध्यिका और बहुलक और माध्य माध्यक और बहुलक के बीच में क्या संबंध है, जिसको एम्पिरिकल सूत्र भी कहते हैं। तो अल्टीमेटली ये होता है, या माध्यिका बराबर बहुलक और माध्य घटे बहुलक होता है, ये इसको एम्पिरिकल सूत्र कहते हैं। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से बनाइए और इसमें आप दसवीं का भी सूत्र लगा सकते हैं, जहाँ जहाँ यूज हो सकता है उसको बना करके भेजिए। धन्यवाद।